Hello guys, welcome to my new video. तो आज हम करने वाले हैं ब्लड ग्रुप टेस्ट। ये है ABD monoclonal antisera. तो इसके द्वारा ही ब्लड ग्रुप टेस्ट किया जाएगा। ये ब्लड ग्रुप टेस्ट का रिएजेंट है और ये EDTA vial में पेशेंट का ब्लड लिया है और ये स्लाइड से दो, तो स्लाइड्स को जमा देंगे और ये एंटीसेरा है मोनोक्लोनल RH factor, तो इसको निकाल लेंगे। तो ये A वाला है, फिर ये B वाला है और ये D वाला है। इसी से पता पड़ेगा कि अपन को पेशेंट का ब्लड ग्रुप कौन सा है। तो चलो इसको शुरू करते हैं। तो ये EDTA vial में पेशेंट का ब्लड है, तो ड्रॉपर की सहायता से स्लाइड पर इसकी ड्रॉप डालेंगे, ब्लड की, ऑल ब्लड की ड्रॉप डाल देंगे। तो खोल लेते हैं इसको। तो इस पर पहले नाम डाल देते हैं। सबसे पहले ए का डाल देते हैं, ए, बी और डी। D RH factor होता है, इससे पॉजिटिव नेगेटिव का पता चलता है। तो ड्रॉपर की सहायता से ले लेते हैं। एक ड्रॉप ए में डाल देंगे, ऐसे ही एक ड्रॉप बी में डाल देंगे और ये तीसरा है RH factor में, इसमें भी डाल देंगे डी वाले में एक ड्रॉप। ये डाल दिए तो इसको तो साइड में रख देते हैं। अब इसमें ए वाला रिएजेंट डालेंगे ब्लड ग्रुप मोनोक्लोनल का, तो इसकी एक एक ड्रॉप डाल देते हैं। इनकी केवल एक एक ड्रॉप डालनी है ब्लड के ऊपर, इसको टच नहीं करना है, बिल्कुल ऊपर से डालनी है। ऐसे ही बी की डाल देंगे, तो बी है ये मोनोक्लोनल, तो इसकी बी की भी वन ड्रॉप डाल देंगे। इसी प्रकार से डी की भी इसमें डाल देंगे। इससे हमें पॉजिटिव नेगेटिव का पता चलेगा कि कौन सा ब्लड ग्रुप है और वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है। तो इसको केप लगा के इसको साइड में रख देते हैं। चलो अब ये स्टिक है, इसकी सहायता से ब्लड को मिक्स करेंगे ताकि इनमें रिएक्शन हो और ये हमें ब्लड ग्रुप का पता लगा सके पॉजिटिव नेगेटिव का। तो इसको अच्छे से मिक्स करेंगे राउंड वाइज शेप में। तो इसको कर लिया है। इस प्रकार से बी को करेंगे, बी को भी राउंड शेप में इसको करेंगे मिक्स। तो इसको मिक्स कर लेते हैं, इसको भी कर लिया। इसी प्रकार से इसको भी कर देंगे, लास्ट वाले को, डी को भी, तो इसको भी कर दिया है। और फिर इसको हल्का सा मिक्स कर लेंगे ताकि हमें पता चलेगा कि ये एग्लूटिनेशन हुआ है कि नहीं हुआ इसके अंदर, यानी फटा है या नहीं फटा ब्लड ग्रुप। जो पॉजिटिव होता है उसमें ब्लड फटा फटा सा दिखाई देता है, मतलब उसमें एग्लूटिनेशन हो चुका है। तो ये देखो बी, देखो बी बिल्कुल ऐसा लग रहा है फटा हुआ, देखो बिल्कुल क्लियर फट चुका है ये, तो मतलब बी तो इसमें कन्फर्म हो गया। और इसमें डी को देखेंगे, ये भी फट गया है, तो मतलब ये कौन सा है, blood B positive blood group है बी। ओके गाइस, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और कमेंट में बताएं कि आपका ब्लड ग्रुप कौन सा है। Okay, thank you.